आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। कोरोना संक्रमण के मद्देनजर सभी श्रोताओं से अपील है कि लापरवाही न बरतें, सभी एहतियाती उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से अधिक उम्र के जिन लोगों ने कोविड का पहला टीका लगवा लिया है, सही समय पर दूसरा टीका भी लगवाएं। तीन आसान उपायों का पालन करें और सुरक्षित रहें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोने और साफ सफाई का ध्यान रखें और टीका लगवाएं। लोगों को कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच। अब मुख्य समाचार। देश कोविड महामारी से मुक्त होने के मार्ग पर अग्रसर। कोविड से स्वस्थ होने वालों की दर तिरानवे दशमलव छह सात प्रतिशत हुई। निर्वाचन आयोग ने पेड न्यूज को चुनाव अपराधों की सूची में शामिल करने की सिफारिश की और ऑनलाइन रिटर्न भरने के लिए आयकर विभाग का नया ई पोर्टल www.incometax.gov.in कल से शुरू होगा। अब समाचार विस्तार से। उपचाराधीन कोविड रोगियों की संख्या में धीरे धीरे कमी आने के साथ ही देश कोविड महामारी से मुक्त होने के मार्ग पर अग्रसर है। आज लगातार दसवें दिन नए मरीजों की संख्या दो लाख से काफी कम दर्ज हुई है। पिछले 24 घंटे में देश भर में एक लाख नवासी हजार से ज्यादा लोग स्वस्थ हुए, जबकि एक लाख चौदह हजार चार सौ साठ लोगों में संक्रमण का पता चला। संक्रमण के नए मरीजों की संख्या पिछले लगभग दो महीनों में सबसे कम है। इसके साथ ही देश में कोविड से स्वस्थ होने वालों की दर बेहतर होकर तिरानवे दशमलव छह सात प्रतिशत हो गई है। प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर को रोकने प्रत्येक नागरिक को कोरोना अनुकूल व्यवहार के लिए जागरूक बनाया जाएगा। कल कोरोना की स्थिति की समीक्षा करते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि देश के प्रांतों में तीसरी और चौथी लहर से उत्पन्न परिस्थितियों का अध्ययन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि डॉक्टरों का अनुमान है कि कोरोना की तीसरी लहर सितंबर अक्टूबर माह तक आ सकती है, जिसके लिए पूरी तैयारी की जा रही है। बिजली व्यवस्थाओं का जायजा लेने मुरैना आए मध्य प्रदेश मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी के मुख्य महाप्रबंधक गणेश शंकर मिश्रा ने स्पष्ट कहा है कि प्रदेश में विद्युत चोरों को कैमरे लगाकर चिन्हित किया जाएगा। विद्युत चोरी के आदतन उपभोक्ताओं पर आपराधिक मामला दर्ज कराकर जिला बदर और एनएसए की कार्रवाई करवाएंगे। आज मुरैना में कंपनी सीएमडी ने विद्युत चोरी को सामाजिक बुराई बताया। उन्होंने कहा कि प्रदेश में रिकवरी की व्यवस्था बेहतर की गई है, जिससे कंपनी को राहत है। उपभोक्ताओं को ऑनलाइन बिलिंग प्रदान किए जाने की व्यवस्था की गई है। मीटर रीडर का क्षेत्र हर तीन माह में बदल दिया जाएगा।
निर्वाचन आयोग ने स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने के प्रयासों के तहत पेड न्यूज को चुनाव अपराधों की सूची में शामिल करने की सिफारिश की है। आकाशवाणी से विशेष भेंटवार्ता में मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा ने बताया कि आयोग ने इसके लिए विधि मंत्रालय को आवश्यक संशोधन करने का सुझाव दिया है। उन्होंने कहा कि निर्वाचन आयोग पेड न्यूज को लेकर काफी चिंतित है और इस पर रोक लगाने के लिए जरूरी कदम उठा रहा है।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आयकर विभाग ऑनलाइन रिटर्न भरने का कल से अपना नया ई पोर्टल www.incomtax.gov.in की शुरुआत करेगा। ये पोर्टल करदाताओं को आधुनिक, सुविधाजनक और सुगम माध्यम प्रदान करता है। करदाता को क्या क्या दस्तावेज और स्पष्टीकरण देने हैं, इसकी जानकारी एक ही डैशबोर्ड पर दर्शाई जाएगी। मंत्रालय ने बताया कि पोर्टल पर प्रश्न और उनके उत्तर देने की निःशुल्क सुविधा उपलब्ध होगी, जिससे करदाताओं को काफी सुविधा मिलेगी। वित्त मंत्रालय ने बताया कि नई कर भुगतान प्रणाली अग्रिम भुगतान की किस्त जमा करने की अंतिम तारीख 18 जून के बाद शुरू की जाएगी। करदाताओं को पोर्टल की विशेषताओं की जानकारी देने के लिए पोर्टल के बाद मोबाइल ऐप भी शुरू किया जाएगा। कोरोना संक्रमण काल में शहडोल जिले में हजारों महिलाएं राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन की मदद से छोटे व्यापार और कारोबार के माध्यम से आत्मनिर्भर हो चुकी हैं। कोरोना संक्रमण काल में जब बाजार पूरी तरह से बंद है तो ऐसे समय में मिशन इनके लिए ऑनलाइन बिक्री की योजना पर काम कर रहा है। इसके लिए आजीविका मार्ट पोर्टल तैयार किया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से महिलाओं द्वारा तैयार किए गए उत्पाद को बेचा जाएगा। मिशन स्व सहायता समूहों से जुड़ी महिलाओं को प्रशिक्षण देता है और उन्हें उत्पाद तैयार करने में मदद करता है। आजीविका मिशन के जिला प्रबंधक पुष्पेंद्र सिंह ने बताया है कि महिला स्व सहायता समूह द्वारा जिले में 48 प्रकार के उत्पाद तैयार किए जा रहे हैं। देश ने न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान और गेहूं की खरीद का नया रिकॉर्ड बनाया है। चालू खरीफ विपणन मौसम में सरकारी एजेंसियों ने 805 लाख मीट्रिक टन से अधिक धान की खरीद की, जो कि पिछले वर्ष इसी मौसम में हुई खरीद से लगभग 10 प्रतिशत ज्यादा है। चालू रबी विपणन मौसम में गेहूं की खरीद ने पिछले सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इस मौसम में लगभग 414 मीट्रिक टन गेहूं की खरीद हुई है, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में 12 प्रतिशत अधिक है। देश ने कोविड वैक्सीन अभियान के तहत 23 करोड़ से अधिक डोज देने की बड़ी उपलब्धि हासिल की है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि पिछले 24 घंटे में 33 लाख तिरपन हजार कोविड के टीके लगाए गए। इनमें से करीब 30 लाख लोगों को वैक्सीन की पहली डोज दी गई, जबकि तीन लाख तिरपन हजार लोगों को दूसरा टीका लगाया गया। विश्व के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान में अभी तक कुल मिलाकर तेईस करोड़ तेरह लाख टीके लगाए जा चुके हैं। रेल विभाग ने देश भर में मध्य प्रदेश सहित 15 राज्यों को छब्बीस इक्यासी टन तरल चिकित्सा ऑक्सीजन की आपूर्ति का रिकॉर्ड बनाया है। रेल मंत्रालय ने कहा है कि अभी तक तीन सौ छिहत्तर ऑक्सीजन एक्सप्रेस अपनी यात्राएं पूरी कर चुका है। अब बात मौसम की। आज प्रदेश के कई स्थानों पर बारिश हुई। उधर मानसून महाराष्ट्र पहुंच चुका है, जिसके कारण राज्य के कुछ तटीय क्षेत्रों में वर्षा हो रही है। मौसम विभाग ने कहा है कि उम्मीद के अनुसार मानसून आगे बढ़ रहा है। ये मराठवाड़ा के कुछ हिस्सों, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के कुछ भागों की ओर बढ़ रहा है। मौसम विभाग ने कहा है कि मानसून के आगे बढ़ने की अनुकूल परिस्थितियां हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा ने बताया है कि प्रवासी भारतीयों और प्रवासी श्रमिकों के लिए रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का परीक्षण किया जा रहा है। प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा की अध्यक्षता में मंदसौर के कलेक्ट्रेट भवन में क्राइसिस मैनेजमेंट समिति की बैठक संपन्न हुई। बैठक में अनलॉक समय में लेफ्ट राइट खुलने वाली दुकानों का फॉर्मूला खत्म किया गया। बैठक में निर्णय किया गया है कि अब सुबह छह बजे से शाम चार बजे तक सभी दुकानें खुली रहेंगी। शिवपुरी जिले में कलेक्टर अक्षय कुमार सिंह ने समीक्षा बैठक में सभी अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि अभी कोरोना के केस कम हो गए हैं, लेकिन किसी भी प्रकार की ढिलाई नहीं बरतना है। देर रात साइकिल से मुरैना कोतवाली का निरीक्षण करने पहुंचे पुलिस अधीक्षक ने टीआई और अधीनस्थों को निर्देश दिए कि आरक्षक मोटरसाइकिल की बजाय साइकिल से भ्रमण करें। राजीव गांधी प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय ने विभिन्न परीक्षाओं का टाइम टेबल घोषित कर दिया है। बीई, बीटेक और बी फार्मा के अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं 22 से 30 जून तक ऑनलाइन मोड में होंगी। जी सेवन के देश बहुराष्ट्रीय कंपनियों पर न्यूनतम 15 प्रतिशत कर लगाने का समर्थन करने के महत्वपूर्ण समझौते पर सहमत हुए हैं। महान मराठा योद्धा राजा छत्रपति शिवाजी महाराज के राज्याभिषेक दिवस के उपलक्ष्य में महाराष्ट्र में शिव राज्याभिषेक दिवस मनाया जा रहा है। राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संघ और सामाजिक न्याय विभाग के संयुक्त तत्वावधान में सोमवार 7 जून को जबलपुर के शासकीय दृष्टिबाधित स्कूल धनवंतरी नगर में जिले के सभी दिव्यांगजनों और उनके परिजनों के लिए विशेष टीकाकरण कैंप लगाया जा रहा है। और राफेल नडाल और Roger Federer French Open tennis tournament के चौथे दौर में पहुंच गए हैं। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। देश कोविड महामारी से मुक्त होने के मार्ग पर अग्रसर। कोविड से स्वस्थ होने वालों की दर तिरानवे दशमलव छह सात प्रतिशत हुई। निर्वाचन आयोग ने पेड न्यूज को चुनाव अपराधों की सूची में शामिल करने की सिफारिश की और ऑनलाइन रिटर्न भरने के लिए आयकर विभाग का नया ई पोर्टल www.incometax.gov.in कल से शुरू होगा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।